दोस्तों नमस्कार, CTET Cracker के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आपके सामने आज जो चैप्टर लेके आए हैं, देखिए लिखा है पाठ्यपुस्तक, बाल साहित्य एवं बहुभाषिकता। पाठ्यपुस्तक को जानेंगे, बाल साहित्य को जानेंगे, फिर बहुभाषिकता को जानेंगे। ये तीनों को समझेंगे। समय बचा तो क्वेश्चन आंसर करेंगे, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, बट इन तीनों को हम जरूर समझ लेंगे जितना से कि हमें सारे क्वेश्चन आंसर सोल्व हो जाए। तो सबसे पहले हम लोग पाठ्यपुस्तक को जानते हैं। तो चलिए पाठ्यपुस्तक, पाठ्यपुस्तक के बारे में देखिए नीचे लिखा भी है, है ना। तो पाठ्यपुस्तक के बारे में जानने से पहले देखिए यहाँ लिखा है, तो पाठ्यपुस्तक के बारे में बता दूं कि पाठ्यपुस्तक बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसी भी कक्षा कक्ष में जब पढ़ाई शुरू होती है, है ना, तो शिक्षक जो है उसी के इर्द गिर्द जो आपके पाठ्यपुस्तक होते हैं उन्हीं के इर्द गिर्द चीज़ों को और आसान करना या उनको और लंबा चौड़ा करके कहना, उनको उनके तरीके, उनको जो गुण है उन, उनके अंदर वो अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। लेकिन किताबों का होना बहुत ज़रूरी है, पाठ्यपुस्तक का होना बहुत ज़रूरी है, तभी शिक्षक काम कर पाते हैं उस पर। उसी, उसी शिक्षक को पता होता है ताकि कि हमें इतना इस पाठ्यपुस्तक के जो भीतर लिखी बात है उनको पढ़ाना है। बाकी अब उनके अंदर का गुण है कि उनको कैसे पढ़ाना है, उनको किस तरह आसान करना है। तो ये पाठ्यपुस्तक आप लोग मोटा-मोटी जानते हैं कि क्यों इतना ज़रूरी होता है। अब पाठ्यपुस्तक के बारे में कहता है कि इसमें दो बात हमको जानना है, एक तो बाहरी गुण और एक आंतरिक, अंदर का गुण और बाहर का। तो बाह्य गुण देखिए लिखा हुआ, बाह्य गुण ये है और आंतरिक गुण। तो सबसे पहले बाह्य गुण के बारे में जानते हैं। तो पाठ्य पुस्तक के बाह्य गुण का मतलब हुआ कि उसमें क्वालिटी छोड़ दीजिए और बाहर की चीज़ों को देखिए, जिसमें कि आपकी छपाई हो, स्पष्ट दिखना चाहिए। किताब का जो ऊपर का जो ये पृष्ठ, ये क्या बोलता है, सबसे ऊपर का जो जिसको आप बोलते हैं कि हाँ कवर होता है, कवर पेज, वो सही होना चाहिए। अच्छा, किताबों में जो बात लिखी है उन सबका हेडलाइन सही होना चाहिए, सटीक होना चाहिए, जिससे बच्चे उत्सुक हों पढ़ करके, है ना, उनको लगे कि नहीं नहीं सही है करके। वो पहले उनको हेडलाइन ही पता होना चाहिए, इंटरेस्टिंग होना चाहिए और एक सटीक हेडलाइन होना चाहिए कि मतलब कि उस शीर्षक से वो शीर्षक कनेक्ट करे पूरे चैप्टर को, है ना, लगे कि नहीं ये जो शीर्षक है वो पूरे चैप्टर में इसी इर्द गिर्द घूमेगी बात, इसी के आसपास बात रहेगी। तो ये होता है। तो हमने कहा कि ये सब बाहरी गुण है किताबों का, तो हमने मोटा मोटी बता भी दिया। अब थोड़ा सा देख लेते हैं, देखिए लिखा हुआ पॉइंट वाइज कि पाठ्यपुस्तक का आवरण, वही मैंने कहा आवरण बाहरी जो चीज़ें होती है आकर्षक होनी चाहिए, बाहर कवर का पेज। पाठ्यपुस्तक का शीर्षक ऐसा होना चाहिए जो उसके अंदर की विषय वस्तु को परिलक्षित करे, ये बात तो मैंने अभी कहा। और उसके आगे देखिए कह रहा कि पाठ्यपुस्तक के बाहरी गुणों में उसके लेखक का नाम, चलिए एक और चीज़ है कि उसके लेखक का नाम होना भी बहुत ज़रूरी है। उसके आगे कह रहा है इसके अतिरिक्त उसके पृष्ठों की गुणवत्ता, मैंने बताया था, इसका मुद्रण और इसके अक्षरों की मोटाई पाठ्यपुस्तक के बाह्य गुण में शामिल है। चलिए तो कहा मैंने छपाई स्पष्ट होनी चाहिए, है ना, गुणवत्ता पेज की क्वालिटी सही होनी चाहिए, तो ये सब इसके बाहरी गुण है, है ना। तो ये सब बाहरी गुण है पाठ्यपुस्तक के। और पाठ्यपुस्तक के अब देखिए आगे बढ़ जाते हैं आंतरिक गुण के बारे में, इसको जल्दी से समझ लेते हैं, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं।
तो आंतरिक गुण के बारे में जानते हैं। तो पाठ्य पुस्तक के बाह्य गुण के बारे में तो मैंने कहा कि इसमें क्वालिटी नहीं होगा, सिर्फ छपाई कैसा हो, कैसा दिखे बाहर से, या शीर्षक कैसा हो, है ना, या उसमें लेखक का नाम हो वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। लेकिन आंतरिक गुण में जाहिर सी बात है कि पाठ्य पुस्तक के आंतरिक गुण है, उसमें से जो है भाषा शैली का कैसा इस्तेमाल किया गया है, है ना, किस प्रकार से स्पष्ट होनी चाहिए भाषा शैली। देखिए लिखा हुआ पाठ्य पुस्तक की भाषा शैली जो स्पष्ट होनी चाहिए ताकि पाठकों को पता चल सके, उसमें कन्फ्यूजन ना हो, उनको पता चल सके चीज़ें कि क्या लिखा हुआ, कैसे लिखा हुआ, किस वे में लिखा हुआ है, ये सब कुछ पता चलना चाहिए। उसके बाद देखिए नीचे लिखा हुआ कि पाठ्य पुस्तक में पाठों की संख्या बालों के स्तर के अनुकूल होनी चाहिए। हाँ, तो आप देखिए कि बच्चों का क्या लेवल है, उनके क्लास का लेवल को देखते हुए, उनको एज के कौन सा एज ग्रुप से वो बिलोंग कर रहे हैं, उनको देखते हुए आप पाठ आप लगा दिए 25-30 चैप्टर लगा दिए, पता चला कि वो 11 महीना 10 महीना में पढ़ भी नहीं पा रहा पूरा, तो उसके ऊपर प्रेशर तो रहेगा ना कि मेरे को पूरा सिलेबस नहीं हुआ। बच्चों को आप 10 चैप्टर भी दे दो या 25 चैप्टर दे दो, तो 10 है तो उसका फुल सिलेबस 10 में ही है, 10 पढ़ लेगा खुश हो जाएगा। लेकिन आप 25 दे दो तो 25 का 24 भी पढ़ ले तो खुश नहीं होगा, क्योंकि उसको लगेगा एक तो मेरा बच गया ना करके, पूरा तो हुआ नहीं ना। इसीलिए तो कहता है कि आप उसके उम्र को देखते हुए, है ना, उसके हिसाब से ही आप पाठ्य पुस्तकों में, उसके पाठ्य पुस्तकों में जो है पाठों की संख्या लगाएं। कहता पन इसकी जो संख्या है ये नीचे लिखा हुआ कि उदाहरण स्वरूप प्राथमिक कक्षाओं में पाठों की संख्या 15 है ना से अधिक नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। और माध्यमिक कक्षाओं में पाठों की संख्या 25 से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो प्राथमिक में हमने कह दिया 15 और माध्यमिक में 25 से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो ये आप ध्यान में रखेंगे दो बात। अब आगे देखिए लिखा पाठ्य पुस्तक में यथा स्थान समुचित चित्रों का समावेश किया जाना चाहिए। चित्रों का प्रयोग करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि चित्र उस पाठ की विषय वस्तु से संबंधित है और बालकों के बोध के लिए आवश्यक है। अत्यधिक चित्र पाठ्य पुस्तक की संकल्पना को धूमिल कर देता है। अब हमने कहा कि इसके बारे में क्या है उतना मत जानिए, बट इतना जानिए कि कहता है कि पाठ्य पुस्तक में सही जगह पे सही चित्र होनी चाहिए। अब जिस जगह पे लिखा हुआ है जंगल, तो आपने उसी जगह पे जंगल का चित्र लगाना है, है ना। और या उसमें भी बहुत सारा क्रिटिकल ऐसी चीज़ जो समझ में नहीं आ रही है तो आप उनके चित्र लगाएंगे। और ज़्यादा खिचपिच हो जाने से मतलब आप लिख रहे हैं क्या और चित्र क्या लगा रहे हैं तो समझ में नहीं आएगा। आप जो कहानी को दर्शा रहे हैं जहाँ पे, उसी जगह पे वो चित्र होना चाहिए। अब कहानी कहीं और पे, चित्र कहीं और पे, तो समझ में आएगा नहीं। तो दोनों का मेल होना बहुत ही ज़रूरी है। और कहता ऐसा नहीं होने से ज़्यादा चित्र भी नहीं देनी चाहिए, उससे क्या है कि पाठ्य पुस्तक की संकल्पना जो धूमिल हो जाती है। हाँ, और आगे कहता है देखिए नेक्स्ट पॉइंट इसका कहता है कि पाठ्य पुस्तक में अधिगम विस्तार के लिए अभ्यास प्रश्नावली होनी चाहिए। तो कहता कि बच्चे कितना अधिगम कर, कितना सीखे हैं आपके चैप्टर से, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर है ना, उसको कहते हैं प्रश्न प्रश्नावली, अभ्यास प्रश्नावली। तो क्वेश्चन आंसर भी लगाइए आप उस पाठ्य पुस्तक में, बहुत जरूरी। आदर्श पास पाठ्य पुस्तक उसी को कहेंगे जिसको पहले आप शिक्षक पढ़ा देते हैं और फिर उनको क्वेश्चन आंसर करवाते हैं उससे रिलेटेड, तो पता चलता है क्वेश्चन आंसर के दरमियान कि हाँ बच्चे कितना कवर कर पाए हैं, है ना। इसके आगे देखिए लिखा भाषा की पाठ्य पुस्तक में भाषा की विभिन्न छटाओं का समावेश होना चाहिए। तो कहता है कि भाषा की पाठ्य पुस्तक लिख रहे हैं तो भाषा के विभिन्न उनके गुण होते हैं और विभिन्न स्रोतों से लेकर के बातों को आइए और उनका समावेश मतलब सबको उनको एक प्लेटफॉर्म पे रखिए। उसमें जैसे हम लोग कहानी पढ़ते हैं, कविता पढ़ते हैं, तो देखते हैं उसमें निबंध भी लिख देते हैं, है ना, उसमें किसी किन्हीं का चिट्ठी का भी जिक्र कर देते हैं उसी किताब में कि देखिए इंदिरा नेहरू जी ने इंदिरा गांधी को चिट्ठी लिखा था, ऐसा करके किताब हम पढ़ने के लिए। तो इसमें से होता क्या है कि आप भाषा के विभिन्न छटाओं को ला करके आप उन किताब में डालते हैं तो पता चलता है कि आखिर पहले चिट्ठी लिखने का भी कैसा शैली था उसको भी पता चलता है। आप किन्हीं की जीवनी के बारे में भी लिखा रहता है वो भी आपको पता चल जाता है, कहानी भी पता चलता है, कविता भी पता चल जाता है, है ना। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि उन सब चीज़ों को ला के रखें, तभी बच्चों को पता चले कि वो जब आपस में बातचीत करें या लिखें तो उनको जब सामने उतार सके कि हाँ हमने बात करने के दरमियान लिखने, क्योंकि भाषा में जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितनी अधिक से अधिक उनको नए नए शब्द जोड़ेंगे, उतना उनका ही भाषा मजबूत होगा। तो हमने कहा कि अभी हम बात कर रहे थे पाठ्य पुस्तक पे। पाठ्य पुस्तक के हमने दो इंपॉर्टेंट बात बताई थी, बाह्य गुण और आंतरिक गुण। बाह्य और आंतरिक गुण के बारे में हमने जान लिया पाठ्य पुस्तक का। और अब हम चलते हैं बाल साहित्य क्या है इसके ऊपर, है ना। तो बाल साहित्य के बारे में जानते हैं। ऐसे साहित्य आप जानिए, देखिए साहित्य के बारे में होता है कि साहित्य एक ऐसी चीज़ है जिसमें अर्थ भी ज़रूरी है, है ना। देखिए हालांकि लिख भी दिया है इसमें तो कि अर्थ भी होना चाहिए और वहाँ पे जो है अर्थ के साथ साथ देखिए लिखा हुआ शब्द, है ना, जहाँ शब्द है वहाँ अर्थ, शब्द है मतलब अर्थ। तो इसीलिए कहते हैं कि साहित्य, जो हम लोग साहित्य पढ़ते हैं जनरली, जो हिंदी की किताबों में हम लोग पढ़ते हैं ना, तो उन साहित्यों में देखते होंगे कि जो चीज़ लिखा हुआ, जैसे कि हमने कहा कि हिंदी में अ का मतलब नहीं होता, तो देखिए अ एक अ और इसके बाद कुछ भी आप लगा दीजिए पीछे तो सेंस नेगेटिव देता है ना। तो उसी प्रकार से जब हिंदी में कोई भी बात लिखी होती है, शब्द तो लिखा होता है, लेकिन साथ ही साथ उसका अर्थ भी तो होता है ना, तभी तो हिंदी की कविताओं को हम लोग सिर्फ और सिर्फ वो हिंदी में लिखी रहती तो फिर उसका हिंदी कैसे करना होता है, और हिंदी का भी मीनिंग कैसे होता है, तो उसका अर्थ होता है। वो हिंदी का हिंदी थोड़ी होता है, वो उसका अर्थ समझना होता है। हम लोग हिंदी की कविताओं को पढ़ते हैं या बच्चों को पढ़ाते हैं तो क्या उसका अर्थ को समझाते हैं? बिल्कुल, शब्द तो शब्दता लिखा हुआ हिंदी में, तो कहिए शिक्षक की क्या ज़रूरत थी? यदि आप हिंदी पढ़ ही ले रहे हैं तो शिक्षक की वहाँ ज़रूरत ही क्या थी? जैसे संस्कृत पढ़ते हैं तो ट्रांसलेट करना होता है हिंदी में, इसलिए शिक्षक की ज़रूरत है। हिंदी पढ़ते हैं तो ट्रांसलेट करना, बट हिंदी को तो हिंदी में लिखा हुआ, क्या ट्रांसलेट तो करना नहीं है? नहीं, तो उसमें ट्रांसलेट तो नहीं करना है, हिंदी ही है, समझना भी हिंदी में ही है, लेकिन उसमें जो अर्थ है उसका इम्पोर्टेंस है और उस अर्थ को समझाना है, वही तो साहित्य है। जो शब्द लिखा हुआ एक शब्द में ही छुपा हुआ उसका अर्थ, और उस शब्द और उसका अर्थ दोनों को आप समझते हैं तो वहाँ साहित्य आप समझ रहे हैं, वो साहित्य होता है। आगे देखिए इसमें साहित्य के बारे में लिख दिए हैं, तो साहित्य और बाल साहित्य को कनेक्ट करने के लिए हम मैं बताऊं आपको कि देखिए इसके बाद जो है बाल साहित्य के बारे में एक और बात मैं कह दूं आपको, कहता कि जब बच्चे ना ये किशोर कहलाना शुरू करते हैं, ठीक है, जैसे पंद्रह वर्ष की आयु को वो करते हैं तो पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के जब बच्चे हो जाते हैं तो किशोर कहलाने लग जाते हैं। लेकिन उनके पहले, है ना, उनके पहले पहले से पाँच साल से लेकर के पंद्रह साल के बीच के बच्चे होते हैं ना, तो आप उनके लिए बाल साहित्य लिख सकते हैं और उनको फ़ायदा करेगा। जो चीज़ें आप पाँच से पंद्रह के बीच के बच्चों के लिए लिखते हैं ना, वो बाल साहित्य में आता है और उनसे उनको लाभ होगा। तो आप एक एज को देखकर ध्यान में रखकर चीज़ों को लिख रहे हैं, है ना, कि इन हम जो लिख रहे हैं इनको इस एज के बच्चे ही समझेंगे, ऐसा करके। तो इसीलिए हमने कहा कि जो बाल साहित्य है, सा-, अब साहित्य की अपनी अपनी कठिनाई होती है, अपनी अपनी शैली होती है, अपने अपने स्तर होते हैं। तो हमने कहा कि ये जो हमको पढ़ना बाल साहित्य, तो इस बाल साहित्य मतलब कि बच्चों के स्तर पे साहित्य हमको लिखना है, बच्चों तक पहुंचाना है अपनी बात को, और ऐसा लिखना है कि वो समझ सके उन चीज़ों को। ये हमने कहा। इसमें बहुत लंबी चौड़ी बात लिखी, लेकिन मुझे शॉर्ट में इतना समझाना था आपको जो मैंने समझाया आपको, ठीक है। तो इसके बाद देखिए इसमें एक चीज़ और लिखा हुआ कि बाल साहित्य के विषय वस्तु क्या है। देखिए यहाँ लिखा हुआ बाल साहित्य के विषय वस्तु। अब इस पे थोड़ा सा ध्यान डाल लेते हैं कि इसमें कहता है कि परियों की कहानी, है ना, यहाँ देखिए लिखा परियों की कहानी, कविताएं, गीत, पशु पक्षियों की कहानी, कविताएं, गीत, महापुरुषों की जीवनी। इसके पहले मैंने बताया था आपको कि वीरता, साहस की कहानियाँ, नैतिक, है ना, मूल्य कहानियाँ और गीत, भोजन संबंधी विषय, तो एक खेल संबंधी, तो ये सारे वस्त्र संबंधी, प्रकृति, जल जीवनों में, है ना, त्योहारों से संबंधी, विद्यालय घर से संबंधी। तो ये कहता है कि अब जब बाल साहित्य को लिख रहे हैं तो उसके क्या-क्या विषय वस्तु हो सकते हैं, कटी, है ना, ये जो कि कीट पतंग, तो इत्यादि, इन सब चीज़ों को अगर समाहित करते हैं आप, है ना, उनके साहित्य में इनको जगह देते हैं, इनसे रिलेटेड आप पाठ बनाते हैं उन पुस्तकों में, उन पाठ्य पुस्तकों में ऐसी ऐसी पाठ का जगह देते हैं, तो क्या होगा कि बच्चे उत्सुक होंगे, वो इंटरेस्ट लेंगे इसमें पढ़ने के लिए। जी हाँ, उनको अच्छा लगेगा क्योंकि ये सारे टॉपिक उनके उत्सुकता को बढ़ाएगी और उनके उम्र में, है ना, पाँच से पंद्रह जो उनकी उम्र होते हैं तभी का, तो तभी वो अपने उम्र में बच्चे इन सब चीज़ों से जुड़े रहते हैं, उनके इर्द गिर्द इन सब चीज़ों का होना डेली होता है, डेली घटना घटते रहती है। वो खेलते हैं, प्राकृतिक चीज़ों को देखते हैं, वस्त्र संबंधी, भोजन संबंधी त्यौहार को बहुत अच्छा से इंजॉय करते हैं, स्कूल को जाते हैं करके। तो कहता है आप ऐसी चीज़ों को रखें बच्चों के सामने, ऐसी पाठ्य पुस्तकों में ऐसे ऐसे पाठ को डालें जो बच्चा डेली जी रहा है, जिसको बच्चा डेली इंजॉय कर रहा है। आप कोई बहुत नई चीज़ को ला के देंगे, बहुत ही नई, ज़्यादा नई चीज़ को, तो बच्चा उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेगा और जितना सीखना चाहिए खासकर आपको साहित्य से, मतलब भाषा से, उतना नहीं सीख पाएगा। इसके पहले भी आपने, हमने बताया था कि उनको ऐसी ऐसी टॉपिकों से आप उनके सामने लेके जाइए जो टॉपिक की डेली उनके इर्द गिर्द घूमते रहती है, जो डेली उनसे सामना होता है, जिससे डेली वो परिचित हैं। तो ये हुआ बाल साहित्य। बाल साहित्य का विषय वस्तु हमने ये देखा। ये देखिए छोटा सा मैं करके दिखा दूं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बाल साहित्य का ये विषय वस्तु है।
अब चलिए इसके बाद अब नया जो आगे का टॉपिक ये देखते हैं। तो ये बाल साहित्य का गुण है, अब इसको इंपॉर्टेंट हम समझते हैं और इसको जानते हैं कि बाल साहित्य का गुण क्या है। तो इसमें देखिए दोस्तों, एक आता कि बाल साहित्य जो होता है ना, तो बाल साहित्य तार्किक होना चाहिए, मतलब थोड़ा सोचने वाला होना चाहिए, चिंतन करे बच्चा, ऐसा कहानी मोड़ लाइए उसमें, ऐसा घुमाइए। और दूसरा है उसमें जिज्ञासा भी बनी रहनी चाहिए बच्चों की, है ना, उसको पढ़ने के लिए थोड़ा उत्सुक होना चाहिए, आगे क्या होगा, ऐसी घटनाएँ। तो ये सारे चीज़ होने के साथ साथ आप उसमें चित्रों का वर्णन करें, सही जगह करें। साहित्य में जो शैली होती है ना, उसका जो वर्णनात्मक वो जो बहुत अच्छी होनी चाहिए। और कहता बाल साहित्य के जो पात्र होते हैं ना, बालकों के आयु वर्ग के होने चाहिए। तो कहता कि बाल साहित्य में आप उनके उम्र के बच्चे रखिए, जितने उम्र उनके हैं उसी के हिसाब से उन्हीं के इर्द गिर्द के बच्चे रखें, है ना। नाम भी उसी के हिसाब से सूटेबल डालें आप, ताकि अच्छा लगे कि नहीं उनके उन उनमें से किसी के मित्र का भी वो नाम है, वो एज है, तो कनेक्ट करते हैं बच्चे, क्या है ना, वो कनेक्ट करते हैं उन चीज़ों को, उनसे कनेक्ट करते हैं, है ना। ये साहित्य के गुण है तो उनसे वो कनेक्ट करते हैं। तो हमने कहा कि उनमें ऐसे ऐसे गुण आप डालिए जिससे बच्चे उत्सुक हों पढ़ने के लिए, जानने के लिए, और चिंतन थोड़ा कर सकें उनके बारे में, सोच सकें उसके बारे में। तो ये उसके गुण होने चाहिए, बाल साहित्य के गुण होने चाहिए। आप इसको शॉर्ट में स्क्रीनशॉट, ये किताबी बातें हैं बट हम अपने तरफ से इतना बताया, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं छोटा करके, ठीक है। और इसमें कुछ विशेष है नहीं, तो एक छोटा सा चैप्टर था, मैंने सोचा इसको कर दूं और उसके बाद इसका क्वेश्चन आंसर मैं करवा दूं। तो देखिए मैंने कहा कि जो बाल साहित्य के बारे में आपने जाना, अब इसके बारे देखिए बहुभाषिकता क्या है, इसको जानते हैं। अब देखिए इसका जो एरिया ना बहुत ही ब्रॉड है, बहुत बड़ा है, बहुत अधिक समय लग जाएगा, बट बहुत कम टाइम में हम चाहेंगे आपको समझाना। बहुभाषिकता का, बहु का मतलब अधिक होता है, भाषिकता भाषा से संबंधित है। तो हमने कहा कि हमारे भारत में जैसा कि आप जानते हैं कि कितनी सारी भाषाएं, कितनी बोलियां बोली जाती है, है ना। हर कहता है थोड़े थोड़े कुछ किलोमीटर पे ही हमारी भाषाएं बदल जाती है। तो ये बात आप जानते हैं, भली भांति इससे आप वाकिफ़ हैं। तो हमने कहा कि बहुभाषिकता जो है, कहता है किसी के लिए तो वो एक अभिशाप भी बनता है और किसी के लिए वो कठिनाई, परेशानी भी बनता है, है ना। तो कहता है कि हम उसको पढ़ाई में जब टीचिंग में आते हैं तो उसको किस रूप में लेते हैं, तो कहता हुआ है एक संज्ञानात्मक विकास में जहाँ तक वो बाधा नहीं है बल्कि वो बढ़ा बढ़ावा ही देता है। वो इसलिए बढ़ावा देता है कि आप अपने कक्षाओं में बच्चों को, जैसे हमने देखते हैं कि हम हिंदी पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते हैं, साथ में संस्कृत भी पढ़ते हैं, टेंथ क्लास तक तीनों पढ़ते हैं ना। जाहिर सी बात है कोई भी स्टेट में तीन तीन भाषाएं होती है, चार भाषाएं, तो होता है कि हम लोग तीन चार पाँच भाषाओं, अगर जितना अधिक से अधिक भाषा हम लोग जानते हैं तो उससे हम लोग को क्या फ़ायदा होता है, हम कनेक्ट करने में सफल होते हैं, कनेक्ट करने में सफल होते हैं दूसरों से। देखिए लिखा हुआ वही बात है यहाँ पे। तो कहता है कि दूसरों से कनेक्ट करने में सफल, ये भारत देश हमारा है, कोई ज़रूरी नहीं कि आज हम बिहार में हैं तो बिहार में रहेंगे, कल उत्तर प्रदेश में वहीं रहेंगे, हमें वहाँ से दूसरे दूसरे जगह भी जानी होगी, ठीक है। तो उसके लिए क्या है कि हम अगर पहले से भाषा सीखे रहेंगे, जो स्कूल के टाइम में सीखें तो बहुत काम करेगा। देखिए भाषा स्कूल अध्ययन में अध्यापन में माध्यम से के रूप में प्रयोग की जाती है, लेकिन जब बहुभाषिकता बहुभाषिकता आपके में आ जाए, आपको लगे हम बहुत सारी भाषाओं को जानते हैं और शिक्षक आपको सिखाते हैं, है ना। इसमें से देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि 1971 की जनगणना में, इसको पढ़ इसको, इसको देखिए जरा पढ़ के आप, कि 1971 की जनगणना के अनुसार भारत में लगभग सोलह सौ बावन भाषाओं की पहचान की जा चुकी है। कहता है कि अब जो ये स्रोत क्या है, एन सी आर टी से में लिखी गई बात है, जो पाँच विभिन्न भाषा परिवार के तहत आता है, लेकिन यह विडंबना है कि इनमें से केवल सैंतालीस भाषाएँ स्कूल में अध्ययन अध्यापन के माध्यम, है ना, के लिए लाया जाता है, पढ़ाने के लिए सिर्फ लाया जाता है, इस्तेमाल के लिए। बहुत से बुद्धिजीवियों का यह मानना है कि बहुभाषिकता बालक के संज्ञानात्मक विकास में बाधा उत्पन्न करती है, नहीं, परंतु बुद्धिजीवियों का एक ऐसा समूह भी है जो यह दिखलाता है कि कैसे भाषिक व्यवहार की विविधता बहुभाषिक समाजों में संप्रेषण को बाधित करने के बजाय सहायता की प्रदान करती है। तो बिल्कुल सहायता प्रदान करती है, इससे मैं भी एग्री करता हूँ। तो देखिए कहता है कि इसमें साइकोलॉजी में तो बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जो एस और बहुत सारे नो दोनों पक्ष में आएँगे। तो हमने कहा कि नहीं, बहुभाषिकता जरूरी है, बहुत सारी भाषाओं को हम जानते हैं तो उससे फ़ायदा होगा, ऐसा नहीं कि नुकसान होगा। कोठारी, अब देखिए कोठारी कमीशन क्या कहा है, इसको थोड़ा सा जान लेते हैं हम लोग। कोठारी कमीशन कहता है कि उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ की सिफारिशों से पहले भाषा के शिक्षकों को एक बहुभाषिक कक्षा हमेशा से समस्या के रूप में प्रतीत होती थी, परंतु कोठारी कमीशन की सिफारिशों में इस बात को समझाने का प्रयास किया गया कि बहुभाषिकता एक समस्या के बजाय संज्ञानात्मक विकास के लिए एक साधन का कार्य करती है। यह दुखद बात है कि इस संदर्भ में सुझाए गए त्रिभाषा सूत्र को सच्ची लगन से लागू करने का प्रयास देश भर में कहीं भी दिखाई नहीं। तो त्रिभाषा सूत्र जो है आप जानते हैं, तीन भाषाओं के लिए कहा गया, तो उनको अभी भी कहता है कि देखिए हिंदी उसमें से इम्पोर्टेंट, हिंदी को देखिए पूरे भारत में अभी भी लागू नहीं किया गया। त्रिभाषा में से हिंदी को कहाँ लागू किया गया? हर जगह पे आप जाते हैं तो हिंदी से आपका काम नहीं चलता। बहुत सारे हमारे देश में ऐसे विभाग हैं जहाँ पे हिंदी बोल के आपका काम नहीं चलता है, जानते होंगे, तमिलनाडु चले जाइए, हाँ, तो बहुत सारे ऐसे हैं, तो बगल में बंगाल भी है। तो इसीलिए कहता है कि यहाँ पे है बहुभाषिकता, अगर शिक्षा हमारे पढ़ाने के दरमियान शिक्षक हमें पाँच छः भाषाओं का ज्ञान दे देते हैं तो हमें जो कठिनाई होती है उस दरमियान वो नहीं होगी, है ना। तो इसलिए ये तो था खैर कोठारी कमीशन का जो बात जानना था आपको, ये पूछ भी बैठता है कभी-कभी कोठारी कमीशन कब कब लागू हुआ ऐसा करके, इसलिए चलिए इसके आगे देखते हैं। इसमें एक लास्ट एक चीज़ लिखी हुई है, देखिए ये लिखा हुआ, अब सहिष्णुता पाई जाती है, ये क्या है? सहिष्णुता एक शब्द आप लोग जान रहे हैं, असहिष्णु सहिष्णु, मतलब पैसेंस रखना और पैसेंस जल्दी खो देना उनमें, है ना, या एक वायलेंस करता है जो आप समझ रहे हैं इन चीज़ों को। तो अब इसमें हम एक बात आपको ये बताना चाहते हैं कि बहुभाषिकता के कितने फ़ायदे होते हैं और बच्चों के बीच में कैसा होता है।
है ना। तो बहुभाषिकता से जैसा हम शुरू से करें कि बहुभाषिकता जो है यह इसको हम वरदान के रूप में बच्चों के बीच समझें, देखें और एक शिक्षक के नाते हम इसको क्लासरूम में बच्चों को एक से अधिक भाषाओं को उनको दें, सिखाएँ, ठीक है, जिनसे कि उनको आगे चल के संप्रेषण में, है ना, उनको लाभ हो और एक ऐसे क्लास को भी चला सकते हैं, ऐसे लोगों से भी कम्युनिकेट कर सकते हैं जो भारत के विभिन्न हिस्सों से आके बसे हुए हैं। मान लीजिए जैसे उसका उदाहरण है कि केंद्रीय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय में कहता है कोई भी केंद्रीय विद्यालय होते हैं तो उन मतलब फौजी के बच्चे पढ़ते हैं, तो उनमें कहता है कि फौजी तो भारत के हर हिस्से से होते हैं, तो उनके बच्चे होंगे कोई कन्नड़ बोलने वाले, कोई बंगला बोलने वाले, कोई हिंदी, कोई तमिल, तेल तो कहता है कि उसमें इतने तरह के बच्चे बैठे होंगे। आप चले जाइए महाराष्ट्र में, मुंबई में, दिल्ली में, ये सब के स्कूल होंगे आपके केंद्रीय विद्यालय, किसी भी स्कूल होंगे जहाँ की सभी भाषाओं के बच्चे पढ़ते हैं। तो घर में कोई भी भाषा इस्तेमाल करता होगा, लेकिन आप स्कूल में एक ऐसा भाषा को इस्तेमाल करते हैं, जैसे कॉमन लैंग्वेज इंग्लिश करते हैं कि सब समझे। लेकिन सोचिए कि यदि वो बहुत उसमें से बहुत सारे बच्चे जो आपके वो कॉमन लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहे हैं, तो फिर आपके पास विकल्प क्या बचता है, ऑप्शन क्या बचता है? तो ऑप्शन बचता है कि आप उनके लोकल लैंग्वेज पे, है ना, उनके लैंग्वेज पे जाएँ, आप मदर टंग पे। तो बात है कि आप उनके मदर टंग पे जाएंगे तो बाकी लोग नहीं समझेंगे, यहाँ दिक्कत आती है। लेकिन सोचिए कि सबको अगर पता होता चार पांच भाषा तो दिक्कत नहीं होती, हम कन्नड़ में पढ़ा सकते थे, हम हिंदी बोल के ही पढ़ा सकते हैं, हम तमिल कुछ भी बोल के पढ़ा सकते हैं, बंगला बोल के पढ़ा सकते हैं, मराठी बोल के पढ़ा सकते हैं। तो इसलिए हमने कहा कि बच्चों के लिए बहुभाषिकता बहुत ही ज़रूरी है, इसको वरदान के रूप में लें बल्कि अभिशाप के रूप में न लें। तो आज हमने एक छोटा सा टॉपिक था, इसको मैंने सोचा ख़त्म कर दूं, इस पर क्वेश्चन आंसर करवाएंगे आगे। पाठ्य पुस्तक जाना, उसके बाह्य आंतरिक गुण को जाना, ठीक है, और उसके बाद इम्पॉर्टेंट हमने बाल साहित्य को जाना, वो जो बहुत ज़्यादा ब्रॉड तो नहीं है, छोटा सा चीज़ था कि साहित्य होता क्या है, जहाँ शब्दों के अर्थ को हम समझ गए वो साहित्य होता है, और वो भी बाल साहित्य होगा तो उसमें कौन-कौन से चैप्टर को हम रखेंगे, बाल साहित्य कितने उम्र के बच्चों को देख कर लिखेंगे, ये बात हम आपको बता चुके हैं। उसके बाद हमने कहा कि बाल साहित्य के गुण क्या है, तो बाल साहित्य के गुण हमने बता दिए थे आपको कि इसमें से जो है बच्चे कम से कम चिंतन कर सके, उसके बारे में सोच सके, ठीक है, इत्यादि बहुत ज़रूरी है उनमें होना। फिर बहुभाषिकता जो अभी लास्ट रिसेंटली मेरा टॉपिक था, तो हमने कहा बहुभाषिकता जो एक से अधिक भाषाओं को हम बच्चों के बीच में देते हैं, और इसमें हमने कहा कुछ वैज्ञानिकों का तर्क विभिन्न विभिन्न भिन्न है, इसमें मत है, कोई एस कोई नो के पक्ष में है, और उन्नीस सौ इकहत्तर का जनगणना के हिसाब से मैंने बताया कि सोलह सौ बावन भाषाएँ थी, बट अभी एक सैंतालीस पे ही हम लोग का पठन पाठन होता है। कोठारी कमीशन योग आयोग जो कहा था उसका सिफारिश त्रिभाषा सूत्र का अभी तक लागू नहीं हुआ। हमने कहा त्रिभाषा सूत्र में अभी तक जो हिंदी इंपॉर्टेंट है उसको भी अभी तक लागू नहीं किया गया, जस के तस रखा हुआ है अभी तक, है ना। तो इसीलिए हमने कहा कि ये जो बहुभाषिकता है, अभी लास्ट हम बता रहे थे कि इसको हम वरदान के रूप में लेंगे, बच्चों को बहुभाषिकता सीख होनी चाहिए, बहुभाषिकता उनमें होनी चाहिए, एक से अधिक भाषा जाननी चाहिए उन, उनको, तो अच्छा होता है, इससे फ़ायदा ही होता है। तो बस इतना ही था आज के टॉपिक में, इतना ही था। अब हम नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे, इसमें क्वेश्चन आंसर आपको बताएंगे। और ये बहुत बड़ा चैप्टर नहीं था, इसमें ज़्यादा समय लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। वैसा कुछ समझाने वाली बात नहीं थी, जो था उसको हम पढ़ के बता भी दिए आपको किताबों से। तो अब हम बताते हैं आपको कि नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर लेके आएंगे तो इससे रिलेटेड होगा, सब आपका क्वेश्चन आंसर बनना चाहिए। और इसमें कोई दिक्कत हो, आपको लगे कि नहीं इसको और बताना चाहिए, तो हमें बताएंगे कमेंट करके। इससे मुझे लगा कि इतना ही सफिशिएंट इसके लिए, है ना। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।